नमस्ते विद्यार्थियों जे के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, छठी कक्षा के हिंदी विषय का हम अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष पाठ संख्या दो, जिसका नाम है हार की जीत। विद्यार्थियों, इस कहानी में हमने यह सीखा कि स्वार्थ की चिंता न करके परहित या मानव कल्याण के भाव से आचरण किया जाए तो पतित व्यक्ति में भी मानवता की भावना उत्पन्न हो सकती है। तो विद्यार्थियों, इस कहानी में एक बाबा भारती हैं, जो कि संत हैं और उनका मानवतावादी दृष्टिकोण है। उसी से प्रभावित होकर डाकू खड़क सिंह सुल्तान नाम का जो उनका प्यारा घोड़ा था, उसको पुनः मंदिर तक लौटा गया था। तो ये सब बातें हम लोग जान चुके हैं बच्चों। तो असल में हार की जीत कहानी जो है, वो मनुष्यता के ताने बाने से बुनी हुई एक बहुत ही अच्छी कहानी है। तो विद्यार्थियों, हम अब कुछ आगे बढ़ते हैं और इस चैप्टर के जो प्रश्न उत्तर हैं, उसको हम लोग हल करने का प्रयास करते हैं। तो विद्यार्थियों, आपके जे के पाठ्यपुस्तक के पृष्ठ नंबर 11 पे आप देखेंगे, पाठ से संबंधित इसमें कुल आठ सवाल हैं। इससे आगे भी कुछ सवाल हैं, लेकिन आरंभ में जो आठ सवाल हैं वे बहुत महत्वपूर्ण हैं और उसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। तो विद्यार्थियों, सबसे पहला सवाल जो आपके समक्ष है वह है कि बाबा भारती ने खड़क सिंह से सुल्तान की प्रशंसा किन शब्दों में की? बाबा भारती ने खड़क सिंह से सुल्तान यानी कि सुल्तान जो घोड़ा है उसकी प्रशंसा किन शब्दों में की? तो विद्यार्थियों, इसका उत्तर आप कुछ इस प्रकार से लिखेंगे। आपके समक्ष देखिए उत्तर है। बाबा भारती ने खड़क सिंह से सुल्तान की प्रशंसा किस प्रकार की थी? तो उन्होंने कहा था, कई वाक्य उन्होंने अलग-अलग कहे हैं। पहला वाक्य कहा, विचित्र जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे। दूसरा, उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी। तीसरा, क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है। छवि यानी विद्यार्थियों तस्वीर।
अब हमारे सामने प्रश्न संख्या दो है। खड़क सिंह ने सुल्तान को पाने के लिए क्या युक्ति अपनाई? विद्यार्थियों, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, युक्ति का मतलब रणनीति, तरीका या तरकीब। अंग्रेजी में हम इसको स्ट्रेटेजी या टैक्टिक कहेंगे, है ना। तो कौन सी युक्ति लगाई, किस युक्ति से उन्होंने ये प्रयास किया कि हम इस घोड़े को ले लें, है ना। तो चलिए, बाबा भारती के प्यारे घोड़े सुल्तान को पाने के लिए डाकू खड़क सिंह ने एक योजना बनाई थी। क्या योजना बनाई थी? उस योजना के तहत डाकू खड़क सिंह को एक अपाहिज बनकर सड़क के किनारे बैठना था। फिर बाबा भारती से निवेदन करना था कि घोड़े पर उसे बिठा ले और अगले गांव तक छोड़ दे। फिर जैसे ही वो घोड़े पे बैठ जाए, वह सरपट घोड़ा छीन कर वहां से निकल जाए। यही योजना थी डाकू खड़क सिंह की। विद्यार्थियों, इसमें आप देखिएगा, स्क्रीन पे मैंने एक नोट भी लिखा हुआ है। हालांकि यह भी सच है कि खड़क सिंह चाहता तो एक ही झटके में घोड़े को किसी भी वक्त बाबा भारती से छीन कर ले जा सकता था। विद्यार्थियों, खड़क सिंह एक डाकू था और डाकुओं का काम तो छीनना होता है, तो स्वाभाविक रूप से वो छीन कर ले जा सकता था, लेकिन ऐसा उसने नहीं किया, बल्कि एक योजना बनाई। और योजना में क्या था कि सड़क के किनारे एक अपाहिज बनकर बैठा रहना था। जब बाबा भारती वहाँ से गुजरते तो उनसे कहता कि मुझे बिठा लो, अगले गांव तक छोड़ दो, मैं अपाहिज हूँ। और इसी क्रम में जब वो घोड़े पे बैठा लेता, यानी कि बाबा भारती बिठा लेते, तो वो झट, और ऐसा किया भी उसने था। आपको पता है इस कहानी में ऐसा हुआ था आगे। अब बच्चों, हमारे सामने तीसरा सवाल है, बाबा भारती ने खड़क सिंह से क्या प्रार्थना की और क्यों, है ना। बाबा भारती ने क्या प्रार्थना की और क्यों? तो इसका उत्तर हम लोग देखते हैं बच्चों। जब खड़क सिंह बाबा भारती के प्यारे घोड़े सुल्तान को धोखे से लेकर जाने लगा, तो उस समय बाबा भारती के मन में किसी भी प्रकार से घोड़े को खो देने का गम नहीं था, खो देने का गम नहीं था, बल्कि उन्होंने खड़क सिंह से सिर्फ यह प्रार्थना की कि वह किसी को यह न बताए कि उसने छल और कपट से अपाहिज का रूप धारण कर घोड़े को प्राप्त किया है।
बात समझ में आ गई बच्चों? बाबा भारती के मन में ऐसा इसलिए आया क्योंकि बाबा भारती के मन में यह भावना चल रही थी कि यदि लोगों को यह पता चलेगा कि अपाहिज बनकर या या अपाहिज के वेश धारण कर खड़क सिंह ने घोड़े को प्राप्त किया है तो शायद लोग दीन दुखियों, गरीब और लाचार अपाहिजों के प्रति सहानुभूति करना छोड़ देंगे। तो समझ गए होंगे बच्चों? अब हमारे सामने चौथा सवाल है, बाबा भारती द्वारा अपने अनुरोध का कारण समझाने के बाद खड़क सिंह के मन में क्या विचार उत्पन्न हुए? अनुरोध यानी कि अनुनय, उर्दू में कहते हैं दरख्वास्त, अंग्रेजी में कहते हैं रिक्वेस्ट, है ना? तो चलिए इस सवाल का क्या उत्तर हो सकता है, देखिए स्क्रीन पे आप ध्यान दीजिए और ज़रूरी समझेंगे तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे बच्चों। बाबा भारती के अनुरोध करने पर डाकू खड़क सिंह का मन आंदोलित हो उठा। बाबा भारती को अपने घोड़े के खोने का कोई गम अब नहीं था, बल्कि दुख थी तो इस बात की कि इस घटना को जब लोग जान लेंगे कि किस प्रकार डाकू ने अपाहिज का रूप धारण कर बाबा भारती से घोड़ा छीन लिया, तो इससे गरीबों, अपाहिजों, दुखियों, लाचारों के प्रति लोगों में कोई अच्छी भावना नहीं जाएगी। इस घटना से दीन दुखियों पर आम जनमानस के भरोसा टूटने की चिंता थी। तब हठात खड़क सिंह के मन में यह विचार उत्पन्न हो गया कि ऐसा कोई मनुष्य नहीं बल्कि देवता या महामानव ही सोच सकता है। बाबा भारती एक साधु का जीवन जी रहे थे, उनके मन में संत भाव थी या संत की भावना थी। तो समझ समझ गए होंगे बच्चों। अब चलिए हमारे सामने पांचवा सवाल है, घोड़े को पुनः प्राप्त करके या पाकर बाबा भारती ने किस प्रकार अपनी प्रसन्नता व्यक्त की? हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि पुनः जब उन्होंने घोड़े को प्राप्त कर ली तो उन्होंने किस प्रकार अपनी प्रसन्नता व्यक्त की। अपने घोड़े को पुनः पाकर बाबा भारती की प्रसन्नता की सीमा न रही। वे दौड़ते हुए अस्तबल में प्रवेश किया। अस्तबल यानी कि जहाँ घोड़े को रखा जाता है, घोड़ों को रखा जाता है, और अपने प्यारे घोड़े के गले से लिपट कर इस प्रकार रोने लगे मानो कोई पिता अपने बहुत दिन के बिछुड़े हुए पुत्र से मिल रहा हो। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते और बार बार उसके मुंह पर थपकियां देते। फिर संतोष से बोले, अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह न मोड़ेगा।
समझ गए होंगे बच्चों? अब आपके सामने देखिए छठा सवाल है, आपकी समझ समझ से या समझ में किसकी हार और किसकी जीत हुई, कारण देते हुए उत्तर लिखिए। किसकी हार हुई और किसकी जीत हुई? तो देखिए इसका आदर्श उत्तर ऐसा हो सकता है, मेरी समझ में बाबा भारती की जीत हुई और डाकू खड़क सिंह की हार हुई। संसार का यह नियम है कि हमेशा ही परोपकारिता, सदाचारिता और सज्जनता की ही जीत होती है। बच्चों ये कितना महत्वपूर्ण बात है, इसको हम लोग यदि अपने जीवन में उतारें तो कितना अच्छा होगा ना। तो संसार का यह नियम है कि हमेशा परोपकारिता, सदाचारिता और सज्जनता की ही जीत होती है। यदि हम परोपकारी हैं, सदाचारी हैं, हम सज्जन हैं, तो हमारी जीत होगी, भले ही थोड़े समय के लिए। आसुरी शक्तियाँ, आसुरी शक्तियाँ मतलब क्या होता है? जो बुरी शक्तियाँ हैं, है ना, जो खराब शक्तियाँ हैं, उनकी जीत हो जाए, लेकिन अंतिम रूप से अच्छे गुणों की ही जीत होती है। इस कहानी का अंत बहुत ही सुंदर है। इसमें दिखलाया गया है कि बाबा भारती की बात सुनकर खड़क सिंह के मन पर उनकी सज्जनता और महानता का इतना सुंदर प्रभाव पड़ा कि उसे अपनी भूल पर पश्चाताप होता है, यानी कि अफसोस होता है। रात के अंधेरे में वह घोड़े को बाबा के मंदिर में उसी जगह अस्तबल में बांध कर चला जाता है जहां वह बंधा रहता है। तो छठा सवाल हो गया बच्चों। अब आपके समक्ष सातवां सवाल। सातवें सवाल में है, इस कहानी का शीर्षक हार की जीत क्यों रखा गया है? अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है कि शीर्षक की सार्थकता क्या है भाई, हम ये जान लें। तो इस कहानी का शीर्षक हार की जीत इसलिए रखा गया है क्योंकि यह कहानी बुराई पर अच्छाई यानी कि भलाई की जीत दिखाती है। बाबा भारती के कहे गए शब्दों से डाकू खड़क सिंह का हृदय परिवर्तन हो जाता है। बाबा भारती हार कर भी जीत जाते हैं और डाकू खड़क सिंह जीत कर भी हार जाता है। इसलिए नाम तो बहुत सार्थक है बच्चों, हार की जीत, है ना। अब हमारे समक्ष अंतिम सवाल है, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, है ना? यानी कि हार की जीत कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, चलिए देखते हैं। यह कहानी बुराई पर भलाई की जीत पर आधारित है। यह कहानी हमें यह बताती है कि हम अपने नेक और अच्छे विचारों से बुरे लोगों के मन को प्रभावित कर सकते हैं और उनके मन को बदल सकते हैं।
कठोर लोगों के कठोर दिल को भी द्रवित किया जा सकता है, बिल्कुल, और बुरे लोगों को भी अच्छी राह पर लाया जा सकता है। तो यही है इस कहानी की सीख या इस कहानी से मिलने वाली शिक्षा। तो बच्चों, मैंने प्रयास किया सभी आठों प्रश्नों का हल आपको उपलब्ध कराने का। इस पाठ में कुछ और भी सवाल हैं, व्याकरण संबंधी भी कुछ सवाल हैं, जिन जिनके लिए एक अन्य वीडियो के माध्यम से मैं आपके समक्ष पुनः उपस्थित होऊंगा। तो तब तक आप बच्चों इन प्रश्नों को आप खुद से हल करें, आप अपनी शब्दावली भी इसमें प्रयोग करें और प्रयास करें कि आप इन प्रश्नों के उत्तर खुद से लिखें। आप इन उत्तरों को सुन जरूर लें, लेकिन लिखें अपने से, और भी अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग करें, अच्छे वाक्यों का प्रयोग करें और इस तरह से हिंदी में लिखने की आपकी जो क्षमता है वो निश्चित रूप से विकसित होगी और आगे चल कर के उच्च कक्षाओं में आपको हिंदी विषय और रुचिकर लगने लगेगा। तो ठीक है बच्चों, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ, इस आशा के साथ कि सभी आठ प्रश्नों के उत्तर आप तैयार कर लेंगे, अपनी नोट कॉपी में लिख भी लेंगे। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।